नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आरआरसी चेन्नई जोन से फर्स्ट पैनल और सेकेंड पैनल आने के बाद सेकेंड डीवी के लिए क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है, क्या एक, दो या तीन नंबर कम लाने वाले स्टूडेंट का सेकेंड डीवी में चांस है या नहीं, इसके बारे में भी जानेंगे। दोस्तों, पूरी अपडेट्स को जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, चेन्नई जोन से सेकेंड डीवी के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में जानने से पहले देखते हैं चेन्नई जोन से फिजिकल के लिए कट ऑफ और फर्स्ट डीवी के लिए क्या कट ऑफ गया था। तो दोस्तों, यहाँ जनरल के लिए फिजिकल के लिए 60.96 और फर्स्ट डीवी के लिए 67.52 कट ऑफ गया था। ओबीसी के लिए फिजिकल का कट ऑफ 55.66 और फर्स्ट डीवी के लिए 63.32 था। ईडब्ल्यूएस के लिए फिजिकल का कट ऑफ 40 और फर्स्ट डीवी के लिए 47.67 कट ऑफ गया था। बात करते हैं एससी के लिए तो फिजिकल का कट ऑफ 49.9 और फर्स्ट डीवी के लिए 56.95 कट ऑफ गया था। अब बात करते हैं एसटी कैटेगरी के लिए तो यहाँ फिजिकल कट ऑफ 43.58 और फर्स्ट डीवी के लिए 56.31 कट ऑफ गया था। दोस्तों, चेन्नई जोन से टोटल नौ हजार पाँच सौ उनासी सीट पर वैकेंसी निकली थी, जिसमें फर्स्ट पैनल में सात हजार नौ सौ संतानवे और सेकेंड पैनल में नौ सौ बासठ कैंडिडेट शामिल थे, यानी टोटल अभी तक आठ हजार नौ सौ पचहत्तर स्टूडेंट का पैनल आ चुका है। यदि टोटल सीट से इसको माइनस कर दिया जाए तो अभी तक छह सौ चार सीट अभी भी खाली है। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट का पैनल लिस्ट में नाम आया है जिनका ऑलरेडी एनटीपीसी में या फिर अदर विभाग में सिलेक्शन हो चुका है, तो यानी अनुमान लगाया जाए तो लगभग एक हजार सीट पर सेकेंड डीवी कंडक्ट कराया जा सकता है। दोस्तों, अगर आपका सिलेक्शन एक या दो नंबर से नहीं हुआ है तो आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। क्योंकि दोस्तों दो हज़ार अठारह वाले वैकेंसी को अगर देखें तो उसमें कट ऑफ को कम करके 14 से 15 डीवी तक कंडक्ट कराया गया है, तो आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं चेन्नई जोन से सेकेंड डीवी के लिए क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है। तो यहाँ से जनरल का 65, ओबीसी के लिए 62, ईडब्ल्यूएस के लिए 45, एससी के लिए 55 और एसटी के लिए 53.31 कट ऑफ जाने की संभावना है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सेकेंड डीवी का कट ऑफ एनालिसिस आपको काफी पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट है या किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। रेलवे एग्जाम से जुड़ी इसी तरह की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।